rishabh Pant, इस खिलाड़ी ने आज टेस्ट मुकाबले के चौथे दिन पे पहले तो एक शानदार कैच पकड़ा और उसके बाद नूरुल हसन को आउट करने के लिए ऐसी लाजवाब स्टंपिंग की है जिसे देख फैंस को महेंद्र सिंह Dhoni की याद आ रही है। किस तरह से शानदार स्टंपिंग की महेंद्र सिंह Dhoni की तरह rishabh pant ने, वो आपको बताएंगे इस वीडियो में, अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। ये बात जरूर है, भारतीय क्रिकेट में महेंद्र सिंह Dhoni के उत्तराधिकारी के रूप पर हमेशा से rishabh pant को देखा जाता है। हालांकि इस बात में भी कोई संदेह नहीं है कि शायद महेंद्र सिंह Dhoni की तरह वैसी शानदार परफॉर्मेंसेस rishabh pant नहीं दे पाए हैं व्हाइट बॉल क्रिकेट में, लेकिन लाल गेंद के साथ rishabh pant के आंकड़े महेंद्र सिंह Dhoni से भी कुछ मायनों में अच्छे हैं। लेकिन शायद विकेट कीपिंग एक पैमाना है जिस पर rishabh pant का महेंद्र सिंह Dhoni की बराबरी करना उतना आसान नहीं है, उतना मुमकिन नहीं है, क्योंकि Dhoni के जैसी विकेट कीपिंग आज तक पूरे विश्व में कोई भी नहीं कर पाया है। जिस तरह से महेंद्र सिंह Dhoni की विकेट्स के पीछे से मुकाबले को पलटने की रणनीति होती थी, ग्लव्स के साथ स्पीड होती थी, वैसा कार्य आज तक उनके अलावा कोई नहीं कर पाया है। लेकिन आज ऐसा कुछ हुआ है मुकाबले के अंदर जिसे देखकर जरूर फैंस को महेंद्र सिंह Dhoni की याद आई है, जिस तरह से स्टंप आउट किया है आज rishabh pant ने नुरुल हसन को। तो बात है ये पारी के अठासीवें ओवर की। अक्षर पटेल गेंदबाजी पे थे, उस ओवर की पहली गेंद पर विकेट आ चुका था मुशफिकुर रहीम का और आखिरी गेंद पर स्ट्राइक पर मौजूद थे बांग्लादेशी विकेटकीपर बल्लेबाज नुरुल हसन, जहां पर वो गेंद को डक करने में हो जाते हैं बीट, गेंद जाती है सीधा rishabh pant के दस्तानों में और rishabh pant की ग्लव्स के साथ चुस्ती और मुस्तैदी इतनी शानदार थी कि स्टंप आउट हो जाते हैं वहां से बांग्लादेशी बल्लेबाज नुरुल हसन। और उस स्टंप आउट को देखकर सोशल मीडिया पे कुछ ऐसे ट्वीट्स देखने को मिले जहां पर फैंस का ऐसा भी मानना है कि rishabh pant की स्टंपिंग को देखकर जरूर उन्हें याद आ रही है महेंद्र सिंह Dhoni की, जिस तरह से उन्होंने आज किया है स्टंप आउट। इस मुकाबले में इससे पहले जो विकेट चाहिए था भारतीय क्रिकेट टीम को, जो विकेट आया था, जहां पर जो पहली विकेट मिली भारत को वो भी rishabh pant के कारण ही मिली, जहां नजमुल हुसैन शांतो का कैच गया था फर्स्ट स्लिप में खड़े विराट कोहली के पास। कोहली ने उसे फंबल किया, लेकिन rishabh pant ने डाइविंग एफर्ट के साथ उस कैच को मुकम्मल किया और rishabh pant की शानदार विकेट कीपिंग स्किल्स के चलते भारतीय टीम ने कहीं ना कहीं इस मुकाबले में वापसी की है और भारतीय टीम ने आगे जाने की बढ़त भी बनाई है। क्या कुछ आपका कहना है आज के दिन में rishabh pant के दस्तानों के साथ इस शानदार परफॉर्मेंस के बारे में? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।